तो पिछले कई महीनों से बेसबरी से इंतजार था Android 10 का तो फाइनली Google ने इस latest operating system के stable यानि की final version को officially roll out कर दिया है तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो में Android 10 के 10 खास features के बारे में तो लेस गो इस Android 10 में कई सारे features Apple iOS 13 जैसे देखने को मिलते हैं और इस Android को अब तक का सबसे secure यानि की सुरक्षिद operating system कहा जा सकता है वैसे इस operating system में कई सारे unique features देखने को मिलते हैं इससे पहले की features की बात करें अगर आप इस channel पे नए हैं तो like, share, subscribe जो कुछ करने कराने का है कर दो थोड़ा ठीक ठाक रहता है अच्छा बात कर ली जाए इस operating system के सबसे खास feature की तो वो इसमें हमें देखने को मिलता है system wide dark mode अभी कई सारे ऐसे applications हैं जिसमें इस feature को experience किया जा सकता है लेकिन Android 10 के इस खास dark mode वाले feature का users को काफी time से इंतिजार था इस dark mode feature की help से users अपने smartphone को रात में आसानी से इस्तिमाल कर पाएंगे मतलब आपकी आँखों के लिए काफी राहत पिरदान करेगा ये वाला feature दूसरे feature की बात करें तो Android 10 operating system वाले smart phones में back button देखने को नहीं मिलेगा यानि कि अब तक आपने देखा होगा Android के जितने smart phones होते हैं उनके नीची side में या फिर left में या फिर right में back वाला button होता है लेकिन अब Apple iOS की तरह ही back button नहीं होगा आप एक button की help से ही इस operating system को इस्तेमाल कर सकते हैं ये button phone के display के center में होगा जिसे आप scrolling या फिर home button के तोर पर इस्तेमाल कर पाएंगे अब जो अगला feature है वो है Android 10 Bubbles यह एक Facebook Messenger के chat box की तरह ही होगा लेकिन इसका इस्तेमाल आप multitasking के लिए कर पाएंगे मतलब Android 10 में आप PC की तरह ही multitasking कर सकेंगे अगला feature इसमें में देखने को मलता है smart reply यानि की इस feature को आप Gmail में experience कर पाएंगे इस feature की help से आप किसी भी message का जवाब notification एरिया से ही smart reply के जरिये दे सकेंगे मतलब एक कमाल की चीज़ है अगर कोई email आता है तो उसमें पूरा अंदर गुसर नहीं पड़ेगा simply notification पे कलिक करके आसानी से आप उसका reply दे सकते हैं अगले feature की बात कर लिजाए तो वो है digital well being इस feature को आप Android 9 Pie में भी देख सकते हैं लेकिन Android 10 में इस feature को upgrade करके जोड़ा गया है यानि की artificial intelligence less ये feature parental control के साथ में आता है बागी किस application को install करना है या फिर नहीं करना है इसे approve या फिर disapprove किया जा सकेगा अगला feature जो इसमें add किया गया है वो है sharing shortcuts यानि की Android 10 में sharing applications के लिए एक shortcut add किया गया है जिसके help से आप files, photos या फिर वीडियो को आसानी से share कर सकते हैं अगली चीज जो हमें देखने को मिलती है वो है security updates यानि की Android 10 में बिना किसी smartphone को restart करे हम important OTA और security updates कर सकेंगे अगली चीज हमें बहुत कमाल की देखने को मिलती है मतलब Android 10 में हम photos या फिर वीडियो में बिना किसी internet access के live captions लगा सकेंगे और ये media में smartphone के local time के हिसाब से captions fit कर लेगा अब अगला feature जो Android 10 का है बो है multi screen जो की सिर्फ और सिर्फ foldable smartphones के लिए applicable है मतलब आप foldable smartphone की दोनों ही screen पर एक साथ काम कर सकेंगे इस feature की help से बाकी इस Android 10 में Android के पुराने जितने भी बरजन्स हैं उनके मुकाबले जादा developers options देखने को मिलते हैं बाकी इस Android 10 में हमें focus mode भी देखने को मिलेगा जो की distracting applications होते हैं जो की दिक्कत create करते हैं इसकी help से उनके notifications को manage किया जा सकेगा बाकी integrated family control, navigation system, gestures, sharing features और multitasking जैसे features हमें इस नए operating system यांके Android 10 में देखने को मिलते हैं बाकी गूगल की जो pixel series है उसके लिए इसका update rollout हो चुका है अगर हमके पास में Google Pixel smartphone है तो आप update कर सकते हैं Google Pixel के बाद में Nokia, Motorola, LG या फिर Xiaomi MI की जो A-series है उसके लिए इसका update मिल सकता है मतलब अब तक का सबसे खतरनाक, अब तक का सबसे secure और शुरक्सित operating system ये कहा जा सकता है तो फ्लाल बस इस वीडियो में यही थी कुछ जानकारी जो हमने आप साथ में साथा जागी अगर आपका कुई सवाल है, suggestion है तो comment करके जरूर रताएं अगर आप इस चैनल पे नए है तो subscribe करके जरूर जाएं क्योंकि टेकनलोजी से related हरने ही पराण जानकारी मिलती है आपको इस चैनल पे अपने खुद की माशाह इंदी में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद very much